UP Police भर्ती 2024 की तैयारी करने वाले विद्यार्थी का सपना हुआ पूरा। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए भर्ती आ चुकी है। भर्ती में के बारे में संपूर्ण जानकारी पर चर्चा करूंगा, कितने पदों पे भर्ती आई, इसमें सैलरी कितनी मिलेगी, इसकी योग्यता क्या रहने वाली है, यानी संपूर्ण विस्तार से बात करेंगे इस vacancy पे। तो आप सभी से कहूंगा वीडियो को पूरा देखें, अपने सभी साथी को शेयर करें। अब आगे चलते हैं, सबसे पहले मैं आपके लिए सूचना इस प्रकार से लेकर आया, यदि आपका भी सपना है कि UP Police की तैयारी करनी है, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ दोस्तों, आपको कहीं से भी ऑनलाइन कोर्स परचेज करने की आवश्यकता नहीं है। आपके हमारे इस प्लेटफॉर्म के जरिए आपको बिल्कुल सारी की सारी क्लासें आपको फ्री मिलेगी। यहाँ पे हमने बैच प्रारंभ कर लिया है जिसमें ऑनलाइन क्लासें आपकी बिल्कुल फ्री रहेगी। उसके लिए आज ही अपना रजिस्ट्रेशन करें। मोबाइल की स्क्रीन पे जो आपको नंबर दिखाई दे रहे हैं, इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज करके ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। UP Police भर्ती 2024 वाले ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए ताकि सारी की सारी क्लासें आपको बिल्कुल फ्री मिलने वाली है। तो अब चलते हैं सर जी इस vacancy के बारे में विस्तार से बात करेंगे, किस vacancy में कितने पद हैं, कौन सी सब्जेक्ट के कितने क्वेश्चन आएंगे, यानी इसकी कैटेगरी क्या रहेगी, यानी इसके syllabus क्या रहेगा, यानी विस्तार से इस vacancy के ऊपर बात करेंगे। तो चलते हैं अपने ऑफिशियल साइट पे। अब देख लीजिए, जैसे आप ऑफिशियल साइट ओपन करोगे, यहाँ पे आपके नोटिफिकेशन पे क्लिक करते ही आपका ये पूरा का पूरा आपको नोटिफिकेशन पढ़ लेना चाहिए। ये आपका 23 दिसंबर 2023 का आपका अपडेट है और यहाँ पे साफ साफ मैं आपको बता रहा हूँ क्या दे रखा है, आप देख लीजिए। आपका ब्रांड आपका बावन सौ से 2020 ग्रेड पे 2000 नए वेतनमान के मादा पे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यानी इसमें मैट्रिक रुपए आपकी इक्कीस हजार सात सौ रुपए अंतर्गत रहने वाली है और पदों में भरने ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया आवेदन के लिए आपको यहाँ पे दे रखा है। अब यानी आपके यहाँ पे आवेदन की आपको तारीख दे रखी है और इसकी सैलरी के बारे में बता रहा है कि आपकी इक्कीस हजार सात सौ रुपये आपकी सैलरी रहने वाली है। अब बात करेंगे सर जी पदों के संख्या के बारे में थोड़ी विस्तार से जानकारी पे बात कर लेते हैं। अनारक्षित चौबीस हजार एक सौ दो सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए आपकी छह हजार चौबीस हैं, अन्य पिछड़ा वर्ग जिसमें आपकी ओबीसी के हैं सोलह हजार दो सौ बासठ हैं, अन्य सूचित जाति के लिए आपकी बारह हजार सात सौ पचास हैं और अनुसूचित जाति के लिए आपकी बारह सौ चार सीटें, यानी टोटल मिला के आपकी कितने साठ हजार दो सौ चौवालीस सीटों पे भर्ती है। बहुत अच्छी भर्ती है, शानदार भर्ती है। काफी लंबे समय से लाखों विद्यार्थी का इंतजार है कि सर जी आखिर UP Police की भर्ती कब आएगी, तो आपका सपना हुआ पूरा, तो आपके लिए भर्ती आ चुकी है। अब इसके अंदर बात करने वाले हैं क्या दे रखा है इसमें। अब देखो ये आपके लिए बड़ा अपडेट है कि आरक्षित नागरिक Police के पद पर भर्ती हेतु पुरुष और महिला अभ्यर्थी प्राप्त होंगे। यानी परीक्षा के पूर्व किसी भी समय, परीक्षा से पहले किसी भी समय रिक्तियों की संख्या परिवर्तन की जा सकती है, यानी संख्या में बदलाव हो सकता है या संख्या में कमी आ सकती है, यानी पदों में बात कर रखी है। भर्ती किसी भी समय, भर्ती के किसी भी स्तर पर बिना कोई कारण बताए निरस्त की जा सकती है, बिना किसी कारण से निरस्त की जा सकती है, यानी भर्ती के अंदर आपको बता रखा है। ठीक है, तो बात करें सर जी आपकी इसके ऑनलाइन आवेदन शुल्क कब जमा कराना है, ये सर जी आपकी 27 दिसंबर 2023 से शुरू होंगे और इसकी अंतिम तिथि रहने वाली है सोलह एक दो हजार चौबीस।
यानी 16 जनवरी इसकी लास्ट तिथि रहने वाली है और इसके ऑनलाइन फॉर्म आपके 27 दिसंबर से शुरू हो जाएंगे एक दो दिन बाद। अब बात करेंगे सर जी ये है तो बात करेंगे शुल्क समय आवेदन संशोधित तिथि आपकी बता रखी है 28 जनवरी, यानी आपके आवेदन में किसी प्रकार की गलती हो जाती है उसको सुधार करने का यहाँ पे भी आपके अपडेट दे रखा है। अब बात करें अब बात करें इस भर्ती प्रक्रिया के लिए आवेदन शुल्क आपका चार सौ रुपये रहेगा, रुपए चार सौ मात्र केवल और केवल आपके चार सौ रुपये रहेगा कैंडिडेट के लिए। अब बात करेंगे इसमें आयु क्या रहने वाली है, तो आयु के ऊपर बात करेंगे पुरुष अभ्यर्थी के लिए एक सात दो हज़ार तेईस तक अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और 22 वर्ष की आयु प्राप्त न की हो अभ्यर्थी 2 जुलाई 2001 से पूर्व तथा 1 जुलाई 2005 के बाद नहीं होना चाहिए, यानी 2001 से पहले नहीं होना चाहिए और 1 जुलाई 2005 के बाद नहीं होना चाहिए, ताकि यानी इसकी एज लिमिट दे रखी है 22 साल। अब बात करेंगे महिला के लिए क्या रहने वाली है। महिला अभ्यर्थी के लिए सर जी एक सात दो हज़ार तेईस अठारह वर्ष और आपकी अधिकतम आपकी 25 वर्ष महिला के लिए दे रखी है, तो ये भी आप देख लीजिए। अब बात करेंगे इसमें कि दे रखा है कि राष्ट्रीयता, यानी भारत का नागरिक होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और यहाँ पे क्या दे रखा है इसके अलावा मैं आपको बता दूं इसमें क्या दे रखा है टिप्पणी, तो इस भर्ती के बारे में आपने संपूर्ण जानकारी सुन ली होगी, देख ली होगी। अब आपको तैयारी करने की आवश्यकता है। जी हाँ दोस्तों, हमारे चैनल पे आपकी सारी की सारी क्लासें आपको बिल्कुल फ्री मिलने वाली है। इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करके ग्रुप को आज ज्वाइन कर लीजिए। ये जानकारी आपको कैसी लगी प्यारा सा कमेंट कर लीजिए। मिलूंगा एक अगली वाली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।